पीम नरेंदर मोदी का आज शपत गहन समारो राश्ट्रपती भवन में होगा आपको बिदा दें कि मोदी दूसरी बार देश के पीम बनेंगे मोदी सरकार के मंत्री मंडल में मरुधरा के सांसद भी शामिल होंगे राजस्तान के नाइकों में बिकानेर से सांसद अरजुनराम मेगवाल, जोर्थपूर से सांसद गजेंदर शिंख शेखावत, जैपूर ग्रामिन से युथा आईकोन सांसद कर्नल राज्यवर्दन राठोर्स के साथ पहली बार संसद पहुंचेंगे बाड़मेर से सांसद केलाश चौधरी, बता दें कि अरजुनराम मेगवाल तीसरी बार सांसद बने है, जबकि गजेंदर शिंख शेखावत और कर्नल राज्यवर्दन सिंग राठोर्स संसद की दूसरी बार सांसद बने है लेकिन खास बात ये है कि बाड़मेर से किलाश चौधरी पहली बार संसद पहुंचे, उनकी जीत सबसे बड़ी जीत थी, इसलिए कि चौधरी ने कॉंग्रेस के मानवेंदर सिंग को करारी शिकस दी है ये देखने वाली बात होगी कि अब मरुधरा के नायकों को मोधी मंत्री मंडर में आखिर कौन-कौन से विभागों की जिम्मेदारी सोंपे जाएगी आपको बता दूँ कि इस बार मोधी के मंत्री मरुधरा से कौन होंगे चोधपूर से जो सांसद चुने गए गजिन दशिंग शेखावद 2019 में विजय श्री हासिल की कौंग्रेस के वैभाव गहलोत को शिकस दिती मात दी थी और प्रदेश में सबसे अधिक होट से शेखावद जीते हैं 2014 में भी और अगर बात के कर ली जाए युथा आइकॉन माने जाने वाले जैपर ग्रामेंड से भाजपा से सांसद चुने गए राजय वर्दन सिंग राठोड जो की दूसरी बार संसद पहुंचे हैं दूसरी बार संसद बन कर आए हैं और जीत पर निशान असाधा मोदी के भरोसे पर खरे उत्रे करनर राजय वर्दन राठोड केंद्रिय सूचना प्रसारन राजय मंत्री का दाइत्वे बखु भी निभाया है और साथी युवाओं के मामलों में भी हमेशा आगे रहे कॉंग्रेस के डॉक्टर सीपी जोशी को 3,32,896 वोट से हराए गया अब बात कर लिजाए बार्डमेर से जो सांसद चुने गए हैं केलाज चौधरी जो की भाजपा छोड़कर कॉंग्रेस में आए मानवेंदर सिंग को हराया जो कि अपने आप में एक बड़ी जीत है पार्टी ने करनल सोनाराम की जगए चौधरी पर भरोसद अताया और केलाज चौधरी पहली बार बार्डमेर की सियासी हौट सीट पर कबजा जमा के जीत हासिल कर संसद पहुँचे हैं पीम मोदी ने चौधरी को चौधरी के लिए जनसभा भी की थी 2018 में विधान सबा का चुनाव लड़ा था और बार्डमेर से केलाज चौधरी पहली बार संसद चुने गए राजस्थान से चार संसदों को मंत्री मंडल में जगय मिलेगी लेकि देखने वाली बात ये होगी कि आखिर इन चारों मंत्रियों को देश के लिए कौन से जिम्मिदारी सोंपे जाएगी ये चारों ही सीट ये चारों ही नाम बहुत महत्वपूर्ण है राजस्थान के लिए भाजपा में जैपुर ग्रामिन से युथाई कोहन माने जाने वाले राजशेवर्दन सिंग्राठोड दूसरी बार संसद पहुँचे हैं राजपूरी उमीद है कि वो संसद मंत्रीपद के लिए शपत लेंगे बात अगर कर लिजाए जोदपूर सीट से गज़िन शिंग्षेखावत एक ऐसी हौट सीट से विज़ई रहे जहां सीम अशोग गहलोत के पूतर वैभाव गहलोत को हरा कर शिकस देकर इस जीत पर कबजा जमाया